एवर ग्रीन कलर्स इंडिया प्राइवेट लिमिटेट रंग है तो जीवन है स्टे होम, स्टे सेफ नेता संतोस्त वारी लसकरी महंत के गाओ लाहर हवेली जहाँ पर संतोस्त वारी के पुत्र प्रिसांत वारी लसकरी महंत द्वारा मतब्रदेश के ग्रह मंती डॉक्टर नुत्तम मिस्रा को भगवान स्री गड़ेश का इसमती चिन भेंट किया गया सीदे तस्वीर लार हेवी लिगाओं के आपको दिखा रहा है जहाँ पर संतोस्त वारी लस्करी महेंत के निवास पर उनके पुत्र प्रसांत वारी द्वारा मत ब्रदेश के ग्राय मंत्री डॉक्टर नुत्तम मिस्रा को भगवान स्री गड़िस का स्मृति चिन भेट कर उनक बातियंत्र पांटी के वरश्ड नीता संतोस्त वारी लस्करी महेंत के अगवाई में मत्वर्देश के ग्रह मंत्री डॉक्टर नुत्तम मिस्रा का बेमिसाल स्वाकत किया इस मौके पर बड़े भोच भोच का भी आईजन किया गया इस मौके पर बांडेर से पूर्म प्रदीव अग्रवाल सरपंच योगेन सींग राजपूत प्राण सींग लल्ला बिनोध यादव पूर सरपंच सोपता नवाफ सींग गुर्जर लहार हवेली गंभीर सरपंच सोपता राज बहादुर सींग गुर्जर पूर सरपंच विक्रम सींग सरपंच रामलला सरपंच विक्टोरी सहत बड़ी संख्या में भारती जंतपार्टी के नितगर मुझूद रहे तो सीधे तस्वीरों में आप देख रहे हैं भारती जंतपार्टी के बरिश्च निता संतोस्त वारी लसकरी महन के निवास पर पहुंचे हैं अदब्रदेश के ग्राय मंत्री डॉक्टर नरुत्तम मिस्रा तस्वीरों आप देख रहे हैं सेवड़ा से पूर्म नगरपाल का अब्देश्च ब्रश्च के सोट बल्ले रावत सहत बड़ी संख्या में भारती जंतपार्टी के वरिश्च निता लार अविली गाव में पहुंचे हैं इस मौके पर दवो से ब्रह्मन सवाके जिला अब्रेक्ष शिवकुमार गुर्स्वामी एवं से पूर्म नगरपाल का अठेक्ष लीना धीरज माते उन दवो से जितेंद्र यादाव एवं राम मोहन मुद्गिल से ब्रश्च निता पार्टी के वरिश्च निता संतोस्त वारी लसकरी के अगवाई में उन साथ जुड़ रहे हैं संतोस्त वारी लसकरी क्या कहना चाहेंगे आज भारती जन्ता पार्टी के तमाम कारकरताओं के बीच जो तमाम सवगातों का सलानलाज मंतरी जी ने किया है क्या दन्दवाद पाज साब कापी समय से मंतरी जी से हम अन्रोद कर रहे थे हम नए फटर में आओ रहा हो और हमारे चीत्र को कोई सोगात देरा शुमारत से स्अट काम सव हम सभी लोगने सवागत कि यद। नहीं ने बहुत कि यहिए इस तरी के समध्री जी ने आज में से कहा था किन नमक् खृयां और ज़्दे बढ़े तो तो हम Game No तो क्या-क्या विकासकार देखे गए हैं आपके छेतर के लिए निश्चे रूप से मंत्री जी तो मतलब बलकुल खुसमजाद रहते हैं जबकि अब इसकी तो कोई जरुएती नहीं थी जो जो हमने मांग की उसे कई समस्या याशी थी के हम लोग काफी बरसों से पिशड़े हमें इपी होके यहां से जाना पड़ता था तो एक तो धनोटी से और लहार बाया खिरिया काण और प्रश्यमंती रोट सोईकिर्ट हुगा है उस पर काम सुरू हो रहा है और एक बाइपास रोट की हमें बहुत जरुए थी चुकि गाउं में संकिन होने के करण बड़े बह बहुत परान नाला है उस पर हाइट होना उसकी बहुत जोड़ी थी बरसात में लोगों को परिशान हो थी तो भो भी उनने मंजूर किया तो मंत्री जी बिलकुल हम लोगों के लिए बिलकुल बचन बंदर है जिस परकार से हम लोग कांगरेस छोड़के भाजपा में आये तो हम लोगों को कभी महसूस नहीं होने देते हैं कि हमें कोई काम बताएं और हमाई बात ना सुनी जाए भारती जनता पार्टी में देखा जाए तो आप कॉंग्रेस में भी जिले के आप उपात्देख से तो क्या करण था कि आपको कॉंग्रेस छोड़ना पड़ी भारती देखने को टीवी में सुनने में सब कुछ आता था तो सुनते थे कांग्रेस में काफी साल तीस साल रहने के बाद और उपक्षासी हो गई थी कुछ भी काम बताओ तो समय पे काम निगोना इसलिए हमारे लोग भी परःसां थे बहुत दुखी थे लोग तो सबसे हमने सलाय मसूरा किया, बहुर बताओ क्या करें, अगर आप लोगों की इक्षा हो तो अपन पार्टी बदलने, तो हम लोग ने मन मनाया और मंतरी जी को पता चला कि जी बाजपा में आ सकते हैं, तो मंतरी जी ने हम को बुलाया, हमने सब लोगों से बात की, मुखमंत्री उनाओ में आयते साइब 11 तारिक थी कोई तो मुखमंत्री ने का मंत्री जी ने बोला हमसे कि आप बिल्कुल आज ही सब को लेके तो हमने उनसे कहा दादा अभी इतने समय में तो कल आना था एक दिन पहले इतने जल्दी तो नहीं हो सकता लेकिन हम काफी लोगों को भार्दियंदा पार्डी सदस्तर दलाई है उनकी उम्मीदें आप पर टिकी हुई है तो उनके सपने पूरे होंगे आपकी अगवाई में निश्य रूप से किसी ने रोड की मांगी किसी ने आई स्कूल की मांगी तो उनने विल्कुल बादा किया है और बोलावी है मंच सबी के अभी बजट नहीं है मार्च में और कुछ जो अभी हो सकते जो अभी बगाया मार्च में सारे जो जो मांग की गई है सरपंचों की उनने हम सब को सुईक्रिट कर देंगे बनवा देंगे हमने लगता कहीं के हमाई जितने भी सामल हूए और पूरी भांडरत हैं चूकि मंतुरि जी की ध्युएं हैं अगर मंतुर जी के बीच में हम लोग नहीं आया होते तो निश्ट रूप से कुछ भी होता हम नहीं कहते लेकिन मंत्री जी के ही बज़े से हम लोग सब सामल हुए है पार्टी में तो इसलिए मंत्री हम लोगों का हमारे साथियों का सारे भांडर तैसिल के लोगों का बहुत ख्यार रखते हैं अगला सवार आप से करना चाहेंगे इस समय आपके में देखें पार्टी में रहें व् going to the day the जो सजनता है कभी किसी से हमने देखा कभी आचï अनका मूड को खराब है या क्या है यह जिला रहे किसी पर हमें भी पोंच जाता है उनके पास जो समस्या लेके पुछता वो तो तो तक तो यही कहते हैं अगर तेरे पास फोन नमर तो लगा दे और बात करा दे और नहीं होता है तो जिस अधकाली को तो उसको अपने पीए से फोन लगा के समस्या का अंदराकन करते हैं उनको उन जैसा सेंसिल आदमी हमने तो अपनी लाइफ में ने देखा हैं मुझे तो इसलिए पसंद थे और इसी पर हमने सब से सलाय करके सबी लोगों से सरपंचों से जनपसदों से मसुरा करके इसी विसाय पर हम सामल हुएं और निश्चे रूप से वो हम लोगों की सुनते हैं और सुनते रहेंगे आखरी सवाल आपसे करना चाहेंगे जिस तरीके से जो आपने त्याग किया है कॉंग्रेस के चोड़कर आप गये हैं तमाम जनप्रत्री दी गये सरपंच गये सभी गये अब कहीं न कहीं आपके त्याग को देख तो यह भारती जंद पार्टे को यह आपको बड़ी जिम्म करते होगी हमें तो लगता है बिल्कुल हम बहुत खोस हैं उस पाइटी में किसी चीज की कमीनिया कुछ दें और फिर अगर पाइटी के ख्षा है कुछ देंगे तो उसे नवाएंगे लेकिन ऐसी लालसा नहीं है कि हम मांग करें कुछ कि हमने आपको जिताय हमने इतने सरप सबसे बड़ी बात तो यह है कि भांडर विदान सवा के लोगों को एक बेरोजगार की सबसे बड़ी समस्य होती है तो बेरोजगारों को रोजगार देने के लिए सोलर प्लांट का ववादा को दोहराया है कि निश्चित रूप से ग्रह मंत्री डॉक्टर नॉत्तम मिस्रा मिस्रा के प्रयास से इस बात को भांडर की विधायकार अक्षा सरॉनिया ने भी सुईकार किया है कि प्राच लिखता होगी भांडर विदान सवा में सोलर प्लांट लगेगा और मार्च के निकट बाद खेल स्टेडियम को लेकर भांडर विधान सवा के लिए बड़ी स्व